Walk all over you.
HeyFreaks, स्वागत है आप लोग हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एजेंट वेनम के बारे में, जो वेनम एडी ब्रॉक नहीं बल्कि फ्लैश थॉम्पसन है। और बता दूं कि ये वेनम कोई एंटी हीरो स्पाइडरमैन का दुश्मन नहीं है, बल्कि ये वेनम स्पाइडरमैन का साथी है और स्पाइडरमैन का सबसे बड़ा फैन भी। अब actually Spiderman no way home के बाद खास करके वेनम के मिड क्रेडिट सीन में एक ऑफ स्क्रीन छोड़ जाने के बाद सभी ये अंदाजा लगा रहे हैं कि एमसीयू में टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन के साथ बॉन्ड करने के बाद ये वेनम टॉम हॉलैंड के यूनिवर्स के एडी ब्रॉक के पास नहीं बल्कि फ्लैश थॉम्पसन के पास जाएगा और बनेगा एजेंट वेनम। एंड सच में इस बात की सिक्योरिटी बहुत ज्यादा है क्योंकि एमसीयू में अभी तक एडी ब्रॉक नहीं है और फ्लैश को एजेंट वेनम बनाना एक काफी अच्छा आइडिया है। सो बिना किसी हिचकिचाहट के चलिए जानते हैं एजेंट वेनम की कहानी, एक फ्लैश थॉम्पसन की।
You got armor? I can make better armor.
Flash Thompson Midtown high school का एक हट्टा-कट्टा ब्लोंड लड़का था जिसका असली नाम था यूजीन थॉम्पसन। लेकिन क्योंकि स्कूल के बेसबॉल में उसका पिच सबसे ज्यादा फास्टेस्ट था, इसीलिए स्कूल में उसका निकनेम पड़ा था फ्लैश। अब हालांकि एक हट्टा-कट्टा मस्कुलर बंदा होने की वजह से स्कूल में वो जितना बड़ा शेर था, घर में वो उतना ही डरपोक एक भीगी बिल्ली था। क्योंकि फ्लैश का पिता उसे बहुत ही ज्यादा अब्यूज करता था, उसे मारता था, पीटता था और अपने घर पे बचपन से अपने पापा के द्वारा अब्यूजमेंट का शिकार होने के कारण ही फ्लैश थॉम्पसन अपने घर का गुस्सा स्कूल के कमजोर लड़कों को पीट के और तंग करके निकालता था और खास करके वो पीटर की टांग खिंचाई ज्यादा करता था। उसका गुस्सा पीटर के ऊपर तब बढ़ा जब फ्लैश लीज को अपनी गर्लफ्रेंड बना के उसे डेट कर रहा था, मगर लीज पीटर के ऊपर फिदा हो गई थी, जिस कारण से फ्लैश पीटर से जेलस था और इसीलिए पीटर के पीछे वो ज्यादा लगता था। मगर टीनेज में बाहर से फ्लैश थॉम्पसन जैसा भी हो, मगर उसके नेचर को अंदर से बदल के एक हीरो बनाया था स्पाइडरमैन ने, क्योंकि वो पीटर से इतना ज्यादा नफरत करता था, उससे भी बहुत ज्यादा बड़ा फैन था वो स्पाइडरमैन का। स्पाइडरमैन की अच्छाई और हीरोगिरी उसे इन्फ्लुएंस करती थी और वो स्पाइडरमैन की तरह ही एक हीरो बनना चाहता था। और स्कूल से पास आउट होने के बाद वो पहले एक पीटी टीचर बना था, मगर उसका हीरोइक दिल कुछ बड़ा करना चाहता था और इसीलिए पीटी टीचर का जॉब छोड़ के यूएस आर्मी ज्वाइन की थी, एक हीरो की तरह मासूम लोगों को टेररिस्ट से बचाने के लिए और देश की सेवा करने के लिए। और सच में फ्लैश थॉम्पसन एक बहुत ही बेहतरीन और बहादुर सिपाही था जो अपने देश और साथियों के लिए अपनी जान की बाजी लगा देता था। और ऐसे ही एक दिन एक पेट्रोलिंग मिशन में जब वो अपने ट्रूप के साथ टेररिस्ट के एरिया से गुजर रहा था, तब टेररिस्ट के साथ उसके ट्रूप का शूट आउट हो जाता है। फ्लैश अपने दिमाग और बहादुरी से डट के उनका सामना करता है और उसके ऊपर लिटरली गोलियों की बरसात हो जाती है। हालांकि बुलेट प्रूफ जैकेट के कारण वो बच जाता है, लेकिन उसके पैर गोलियों से छलनी हो जाते हैं। मगर फिर भी वो किसी तरीके से रेंग के अपने सुपीरियर ऑफिसर का जान बचाता है। और मानोगे नहीं कि स्पाइडरमैन का इतना हीरोइक इन्फ्लुएंस उसके अंदर था कि उस हीरोइक जज्बे ने उसे अपने गोली लगे पैरों पे खड़ा कर दिया और उस हालत में अपने सुपीरियर को कंधे पे उठा के बचा ले आया, अपने आप से ये कहते हुए कि एक हीरो अपने से पहले दूसरों की सोचता है। लेकिन इस हीरोइक काम के इनाम में उसे मिला डिसेबिलिटी, क्योंकि इस हीरोइक काम से उसके पैरों के मैक्सिमम मसल्स टिश्यूज डैमेज हो चुके थे और बहुत ज्यादा खून निकल चुका था और मजबूरन उसके पैरों को काटना पड़ा और उसकी जगह हीरोज के टीम में नहीं व्हील चेयर पे बन गया। और इस तरफ वेनम सिम्बियोट एडी ब्रॉक के बाद मैक गार्गन एके स्कॉर्पियन के साथ जुड़ जाता है और काफी समय स्कॉर्पियन यानी मैक गार्गन के साथ गुजारने के बाद फाइनली सीज ऑफ एसगार्ड के इवेंट में वेनम स्कॉर्पियन से अलग हो जाता है। वेनम सिम्बियोट गवर्नमेंट के हाथों लगती है और गवर्नमेंट वेनम को पकड़ के उसे कैद करके डीएचएस के हवाले उनके देखरेख में रख देता है, जिसके बाद डीएचएस वाले ये कोशिश करने लगते हैं कि कैसे वेनम को अपने ही किसी अच्छे आदमी के साथ बॉन्ड करवा के गवर्नमेंट का खुद का एक सुपर सोल्जर बनाया जा सके और वेनम को एक अच्छे हथियार के रूप में इस्तेमाल किया जा सके। और इसी कारण से डीएचएस जल्दी एक कैंडिडेट को बुला के उसके साथ वेनम का बॉन्डिंग करवाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस होस्ट की मौत हो जाती है, जिसके बाद डीएचएस वालों को ये लगता है कि शायद होस्ट में कुछ प्रॉब्लम होगी और इसीलिए बहुत सोचने के बाद वो लोग अपाहिज बन चुके फ्लैश को ये ऑफर देते हैं। फाइनली अपने देश के काम आ पाएगा, एक हीरो बन के लोगों को सेव कर पाएगा, ये सोचते ही तुरंत फ्लैश इस काम के लिए हाँ कर देता है और वो लोग फ्लैश के साथ वेनम की बॉन्डिंग करवा देते हैं और देखते ही देखते फ्लैश के बॉडी में वेनम समा जाता है और वेनम का बायोमास फ्लैश को नए पैरों पे खड़ा कर देता है और वो बन जाता है गवर्नमेंट का एजेंट वेनम। एंड सच में इसका लुक बहुत ही कूल था। जिसके बाद फ्लैश अपने नए पैर, नए सूट और नए नए मिले सुपर पावर से दोबारा मिलिट्री ज्वाइन करता है और गवर्नमेंट का एक एजेंट बनता है। अब फ्लैश से बॉन्ड करने के बाद एजेंट वेनम के पास वेनम, स्पाइडरमैन इन लोगों के पावर्स तो थे ही, मगर साथ ही में उसके पास कुछ एडवांस एबिलिटीज भी थी, जैसे कार्नेज की तरह वो अपने बायोमास से वेपन्स क्रिएट कर सकता था, जैसे कोई शॉटगन और कंधों से मिसाइल्स। और साथ में फ्लैश की मिलिट्री ट्रेनिंग के कारण वो fighting skill, hand to hand combat में भी लाजवाब था और साथ में प्लान के हिसाब से ऑर्डर्स फॉलो करने में भी। लेकिन वेनम के साथ बॉन्डिंग में शुरुआत में ज्यादातर बारी वो वेनम पे अपना कंट्रोल खो दे रहा था और वेनम उस पे हावी हो जा रहा था। जैसे उसके पहले मिशन में जब उसे डॉक्टर एकमेसिस को लाने भेजा गया था, तब शुरुआत में प्लान के हिसाब से सब कुछ सही था। इवन उसने एक हीरो की तरह एक माँ और उसके बच्चे को भी बचाया था। लेकिन फिर वहाँ पे नया जैक ओ लैंटर्न भी आ गया जो भी डॉक्टर एकमेसिस को लेने आया था और उसने एजेंट वेनम एक फ्लैश से लड़के उसे इतनी बुरी तरीके से पीटा था कि इसी कारण से फ्लैश वेनम से अपना कंट्रोल खो देता है और वेनम गुस्सा होकर जैक ओ लैंटर्न के मुंह पे उसका ही बॉम्ब घुसा देता है। हालांकि किसी तरीके से जैक ओ लैंटर्न बच जाता है, लेकिन फिर जब वो डॉक्टर एकमेसिस को लेके भाग रहा था तो वेनम एकमेसिस के सर पे वेब मार के इतने जोर से खींचता है कि एकमेसिस का गर्दन टूट के वहीं पे मौत हो जाती है। एंड ऑब्वियसली एक इतने इंपॉर्टेंट कैरेक्टर के मौत के कारण फ्लैश को बहुत ज्यादा बेइज्जत होना पड़ता है। एंड then इसके बाद सेकंड मिशन में भी जब क्रेवन द हंटर उसके पीछे पड़ गया था, ये समझ के कि ये फ्लैश नहीं बल्कि स्पाइडरमैन है, तब भी फ्लैश वेनम के ऊपर से अपना कंट्रोल खो ही रहा था। एंड then जब जैक ओ लैंटर्न फ्लैश की गर्लफ्रेंड बेटी ब्रांड को किडनैप कर लिया था और बेटी को मारने का धमकी दे रहा था, तब तो फ्लैश अपना आपा ही खो देता है और इसी कारण से वेनम फ्लैश के ऊपर फुल्ली कंट्रोल में आ जाता है और वेनम बेटी को ना बचा के उल्टा फ्लैश के आइडल स्पाइडरमैन से लड़ने लगता है। और सच में सच में बहुत ज्यादा बड़ा तमाशा खड़ा करने के बाद फाइनली फ्लैश किसी तरीके से कुछ सेडेटिव्स का इस्तेमाल करके उनको खा के वेनम को दोबारा कंट्रोल में लाता है। और जब फाइनली वो ब्रेटी को बचाने जाता है तब ब्रेटी को बचाने के पहले वो बिल्डिंग ब्लास्ट हो जाती है और फ्लैश टूट पड़ता है। मगर लकीली तभी वो देखता है कि स्पाइडरमैन ने बेटी को बचा लिया था और इसी के बाद गवर्नमेंट के साथ उसका थोड़ा सा अनबन हो जाता है। मगर धीरे धीरे समय के साथ साथ वेनम फ्लैश के कंट्रोल में आने लगता है और वेनम के साथ फ्लैश की दोस्ती हो जाती है। एंड then काफी सारे इवेंट्स में वो एज ए हीरो की तरह दिखा, मगर फिर डॉक्टर ऑक्टोपस के सुपीरियर स्पाइडरमैन बनने के बाद उसने चालाकी से फ्लैश से वेनम को छीन लिया था और बॉन्डेड होके खुद बन गया था सुपीरियर वेनम, जिसने लिटरली एवेंजर्स के छक्के चुरा दिए थे। एंड then finally venom दोबारा फ्लैश के पास भाग आया था और दोबारा Agent Venom बन के वो दोनों गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी के टीम ज्वाइन कर लिए थे और गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी का मेंबर बन के वो दोनों स्पेस में हीरोइक काम किए। अब हालांकि फ्लैश के इन्फ्लुएंस के कारण वेनम सिम्बियोट पहले से बहुत ज्यादा अच्छा बन गया था, मगर फिर भी वो एक करप्टेड सिम्बियोट था और इसलिए जब वो लोग क्लिंटर पहुंचे तब वहाँ के बाकी वेनम सिम्बियोट्स इस वेनम को ठीक कर देते हैं और उसे और भी ज्यादा पावरफुल बना देते हैं, जिसके बाद फ्लैश Agent Venom से बन जाता है द स्पेस नाइट। और साथ ही में क्लिंटर में उन लोगों को ये भी पता चलता है कि एक्चुअली सिम्बियोट का रेस एक काफी अच्छी रेस है, जब तक कि ना कोई गंदे आदमी के साथ बॉन्ड करके सिम्बियोट्स को कोई करप्टेड कर दे। और स्पेस नाइट बन के काफी हीरोगिरी करने के बाद सिविल वॉर 2 में जब वो लोग धरती पे वापस आए थे तब फ्लैश से वेनम किसी तरीके से अलग हो जाता है एंड then flash को ढूंढने के चक्कर में उसकी बॉन्डिंग ली प्राइस से हो जाती है एंड then finally venom दोबारा एडी ब्रॉक से बॉन्ड कर लेता है और बन जाता है वेनम। मगर इस बार ये वेनम कोई करप्टेड विलेन नहीं बल्कि एक एंटी हीरो था। और अगर आप पूछोगे कि फ्लैश का क्या हुआ तो फ्लैश इसके काफी टाइम बाद बन जाता है द एजेंट एंटी वेनम, जिसकी भी ओरिजिन मैं बहुत ही जल्दी लाऊंगा। और अगर आपको एंटी वेनम के बारे में जानना है तो ऊपर वाले वीडियो में क्लिक कर लेना, और अगर आपको कुछ पावरफुल सिम्बियोट्स के बारे में जानना है तो नीचे वाले वीडियो आपके इंतजार में है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक कंटेंट के साथ, और तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टे सेफ, अपना अपना फैमिली का ख्याल रखना, दूसरों का कामों में मदद करना, because you are a freaking super hero.